Hello guys, good afternoon. तो यहाँ पे हमने एक ऑप्शन बाइंग अभी कर ली है और fin nifty हमने बाई किया है उन्नीस पाँच सौ पचास का पुट, थाउजेंड क्वान्टिटी बाई की है चार रुपये बीस पैसे पे और अभी ये चल रहा है चार रुपये के आसपास। तो अभी हमारा जो टारगेट है वो दस रुपये के आसपास का टारगेट है, हम लेके चल रहे हैं, यानी कि two point five multiple returns इसमें मिलने चाहिए हमें। तो देखते हैं कि क्या होता है। और अभी तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास चल रहा है, साठ के आसपास। तो यहाँ पे अभी हमने हज़ार क्वांटिटी बाई की हैं, तो यहाँ पे हज़ार क्वांटिटी अभी मैं और ऐड करूँगा थोड़ा सा अभी देख के, क्योंकि हमने ज़्यादा अभी इन्वेस्ट किया नहीं है, चार हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया है, तो चार के आसपास और इन्वेस्ट करेंगे हम। देखते हैं अभी कितने पे बाइंग होती है दोबारा। और यहाँ पे अभी दो बज के इकतीस मिनट हो रहे हैं, मार्केट को अभी भी देखा जाए तो है पैंतालीस मिनट के आसपास हैं हमारे पास। तो अभी तीन रुपये पचपन पैसे पे चल रहा है, तीन रुपये साठ पैसे पे चल रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं, चलो यहाँ पे एक थाउजेंड क्वांटिटी और बाई की जाए। कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे तीन रुपये पचपन पैसे पे और थाउजेंड क्वांटिटी बाई की है और एवरेज नीचे आ गई है तीन रुपये अठासी पैसे पे। तो दो हज़ार क्वांटिटी हमारी बाइंग हो गई है, चार सौ क्वांटिटी हमारी सेल है जो ऑलरेडी प्रॉफिट में चल रही है। तो वो हमने उसका ऑर्डर प्लेस कर दिया है, वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा दस पैसे पे। तो अभी यहाँ पे फोकस ऑप्शन बाइंग पे है, देखते हैं अभी कि आज कैसा रहता है। और अभी देखो मार्केट का क्या है सिनेरियो, देखो मार्केट जो fin nifty की आज एक्सपायरी है और साथ में मिड कैप निफ्टी की आज एक्सपायरी है। तो fin nifty का जो अभी हमने उन्नीस पाँच सौ पचास का पुट लिया है वो इसी पर्पज़ से लिया है क्योंकि हमें लग रहा है यहाँ से मार्केट थोड़ी सी नीचे आएगी तो यहाँ से हमारा पुट जो है हाइक मारेगा। और हमने रेट भी बहुत इंतज़ार करके बढ़िया रेट लिया है। देखो टाइम हमेशा ये नहीं होता कि आपको दो पचास पे, दो पचपन पे या तीन बजे ट्रेड लेना है ऑप्शन का, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको रेट सही मिल रहा है और डायरेक्शन आपकी है थोड़ी बहुत आपको नॉलेज डायरेक्शन की, तो आप दो बजे के बाद भी ट्रेड ले सकते हो, पहले भी ले सकते हो अगर डायरेक्शन की नॉलेज है, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ से कुछ पहले हम रिमूव कर देते हैं, ये कौन सी वॉच लिस्ट जो है इसको थोड़ी सी सफाई की ज़रूरत है इसको। उन्नीस पाँच सौ जो इसमें मतलब हमारे यूज़ में नहीं है वो इसको रिमूव कर देते हैं हम इसमें से। उन्नीस और अभी उन्नीस छः सौ, उन्नीस छः सौ बीस। चलो यहाँ पे अभी ये है कि उन्नीस पाँच सौ चौहत्तर पे चल रहा है अभी fin nifty. कॉल देखो, कॉल चल रहा है पच्चीस रुपये पे और पुट चल रहा है हमारा अभी उन्नीस पाँच सौ पचास का तीन रुपये पे। हमारी एवरेज है तीन रुपये अट्ठासी पैसे। यहाँ पे ये भी वेस्ट था, चलो तीन रुपये अट्ठासी पैसे हमारी एवरेज है। तो यहाँ पे अभी <clears throat> देखते हैं कि जो दस का टारगेट है वो आता ही नहीं आता अभी फ़िलहाल, देखते हैं अभी। और अभी नीचे आ गया तीन रुपये, दो रुपये पैंतालीस पैसे का लो मारा है और हमारा तीन अट्ठासी का एवरेज है। और अभी पंद्रह सौ के लॉस में चल रहे हैं हमारे इस ट्रेड में, ऑप्शन बाइंग के ट्रेड में। तो यहाँ पे अभी उन्नीस पाँच सौ तिहत्तर पे fin nifty चल रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर उन्नीस <clears throat> थोड़ा सा हमें चाहिए कि down side as per charts जो हम देख रहे हैं, थोड़ा सा डाउन साइड है जो आ सकता है नीचे, अगर वो ठीक ठाक आ गया तो यहाँ पे दस रुपये का टारगेट अचीव करना मुश्किल नहीं रहेगा। तो यहाँ पे देखते हैं, दस रुपये का हम टारगेट लेके चल रहे हैं, दस पे आते ही हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे, नौ दस मान लो इसके आसपास एग्जीक्यूट कर देंगे। अभी जो चल रहा है वो वही तीन रुपये तीस पैसे पे चल रहा है, और उन्नीस छः सौ पुट को देखोगे तो तैंतीस पे चल रहा है, थर्टी थ्री पे। तो पुट थोड़ा जो प्रेशर है पुट साइड है मतलब ज़्यादा। <clears throat> तो यहाँ पे पुट साइड है थोड़ा प्रीमियम्स एक्स्ट्रा, तो वो भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करते हैं, डाउन साइड में हेल्प करते हैं अगर पुट साइड प्रीमियम ज़्यादा होंगे तो, क्योंकि यहाँ पे अभी तीन रुपये पैंतीस पैसे पे चल रहा है और स्पॉट प्राइस देखेंगे उन्नीस पाँच सौ सत्तर पे चल रहा है। चार्ट्स के हिसाब से थोड़ा सा आना चाहिए नीचे, बाकी देखते हैं। यहाँ पे हमने साथ साथ चार्ट लगाया हुआ है हमने, एक मिनट पाँच मिनट और साथ में आज पंद्रह मिनट का भी देख रहे हैं चार्ट, क्योंकि अभी क्लोजिंग के नहीं आ रही हैं। और जो देखो यार गाइस, चार्ट वगैरह में ये रहता है कि आप मंथली हो गया, वीकली हो गया, डेली हो गया, ये आपको बार बार देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप एक बार देख लो, बीच में एक आध बार देख लो, बहुत है। उसके बाद आवरली हो गया, ये थोड़ा इस पर नज़र रखो। बाकी फ्रीक्वेंटली जो देखना होता है वो पाँच मिनट पंद्रह मिनट का चार्ट देखना पड़ता है। और बाकी आप स्कैल्पिंग कर रहे हो तो फिर एक मिनट के चार्ट पे देखना पड़ता है। लेकिन आज हमने थोड़ा जल्दी भी ट्रेड लिया है तो यहाँ पे पाँच मिनट पंद्रह मिनट भी सेट किया हुआ है हमने अपने सामने, तो वो भी हमें हेल्प करेगा एग्जिट करने में और एंट्री करने में, दोनों में। एंट्री का हमने एक विचार अपना दस के आसपास बना लिया है, क्योंकि यहाँ पे हाइक जब प्रीमियम्स के आते हैं तो वो एकदम से आते हैं, तो एक दो रुपये आप अगर आपका नौ आठ नौ रुपये का टारगेट है तो वो आ, आएगा तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा हाइक ऊपर नीचे हो जाएगा। तो वही है कि दस का टारगेट इसलिए मैं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि वो थोड़े बहुत प्रीमियम्स में हाइक आते हैं। अब दस का वो चाहे पंद्रह चला जाए कोई इशू नहीं है, अगर हमने दस पे सोचा हम एग्जिट कर देंगे तो वो चीज़ है, क्योंकि हमारा अगर ढाई डेढ़ सौ दो सौ परसेंट का रिटर्न बन रहा है तो वो मोर देन इनफ है ऑप्शन बाइंग में, क्योंकि डेली आपको पाँच सौ परसेंट का रिटर्न नहीं मिलता, ये आप भी जानते हैं। डेली जैकपॉट रेट नहीं लगता, ये आप भी जानते हैं। कभी कभी लगेगा तो वो कभी कभी जब आएगा, आप रोज़ वेट करोगे तो वही है कि आप पाँच दस में से एक बार आपको जैकपॉट ट्रेड लगेगा, नौ बार नहीं लगेगा, तो वो नौ बार आप गंवा दोगे। तो इसीलिए अगर आपका टारगेट आ रहा है आपको तो आप उस पर प्रॉफिट बुक कर लेना ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पे देखते हैं अभी दो बज के सैंतीस मिनट हो रहे हैं, तीन पैंतीस पे हमारा चल रहा है ट्रेड। उन्नीस पाँच सौ पचास का पुट हमने बाई किया हुआ है, तीन रुपये तीस पैसे पे चल रहा है अभी।
स्पॉट प्राइस थोड़ा सा टाइम वेस्ट होगा डेफिनेटली यहाँ करेगा, क्योंकि fin nifty मेरे हिसाब से दो बार तो काफ़ी मतलब जैसे last week, last to last week, तीन लास्ट के तीन हफ्तों से काफ़ी वॉलेटाइल हो जाता है लास्ट के टाइम में। बट आज मुझे लग नहीं रहा इतना वॉलेटाइल होगा, क्योंकि मार्केट हमेशा ना एक्सपेक्टेशन के उल्टा ही चलती है। कभी भी देख लेना, जब लोगों को एक्सपेक्टेड होता है जिस दिन जो होना है वो कभी नहीं होगा, तो एक्चुअल में मार्केट में ऐसा होता ही है, यही होता है। आपको भी इस चीज़ का एक्सपीरियंस हुआ होगा कभी ना कभी। जब आप नहीं सोचोगे तब मार्केट एकदम से फॉल कर देगा, जब आप सोचोगे कि आज फॉल करना चाहिए तो वो उस दिन फॉल नहीं होगा। यही रीज़न है कि मतलब कि कोई भी एग्जैक्ट एंट्री एग्जैक्ट एग्जिट नहीं कर पाता, यही रीज़न है। कई बार एक एक रुपए के प्रीमियम सौ रुपये भी चले आते हैं, बट कोई बहुत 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 ही रेयर होगा जो कोई मतलब एक रुपये पे बाय करके सत्तर अस्सी पे भी सेल कर रहा है। नहीं तो ज़्यादा पोजीशन एक रुपये पे कोई बाय करेगा वो दस पंद्रह बीस रुपये पे ही काट देता है पोजीशंस। तो देखो प्रॉफिट में आ गया है हमारा ट्रेड उन्नीस पाँच सौ पचास का पुट, और चार पच्चीस चार तीस पे चल रहा है। यहाँ पे अभी टाइम है काफ़ी, तो यहाँ पे अब हमें प्रॉफिट में आ गए हैं। अब थोड़ा सा ऊपर देखो पाँच रुपये के आसपास अभी आने वाला है। तो यहाँ पे बस अभी हमें लग रहा है कि अब हाइक मारने का टाइम आ गया है। देखो ढाई हज़ार के प्रॉफिट में आ गए हैं, तीन हज़ार के प्रॉफिट में, अड़तीस सौ के प्रॉफिट में आ गए हैं हम। पाँच पैंतालीस पाँच के आसपास आ चुका है। हम्म, अब देखते हैं। <clears throat> थोड़ा सा जल्दी लेने का ये है, थोड़ा सा वेट करना पड़ता है, बट थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है आपकी। जितना लेट लेंगे उसमें प्रोबेबिलिटी कम होती है। जाहिर सी बात है, आप तीन बजे के आसपास ट्रेड लेंगे तो वो उसमें सिर्फ आपके पास पाँच दस मिनट ही होंगे। तो इसमें हमारा देखो आठ हज़ार का प्रॉफिट आ गया है गाइस, हमारा एट थाउजेंड डबल हो चुका है, बट अभी हमने सेल नहीं किया है क्योंकि थोड़ा सा ऊपर आएगा हमें लग रहा है डेफिनेटली यहाँ पे, इसलिए हमारा टारगेट हमने पहले से ही सेट किया हुआ है। दस के आसपास का टारगेट है हमारा, नौ दस नौ दस, आठ पे आ चुका है, आठ पचपन पे आ चुका है, आठ पिचासी, नौ पैंतीस आ चुका है। चलो ये एग्जिट करते हैं हम। ओ शिट, ये हर बार की ये गलती हो जाती है। थाउजेंड क्वान्टिटी, अब नौ आठ अस्सी आ गया है, आठ अस्सी, आठ पे आ गया ये, वापस से बैक करना पड़ेगा, आठ सात पे आ गया है। चलो कोई नहीं, वेट करते हैं, एक आध मिनट और वेट करते हैं क्योंकि आएगा ऊपर अभी भी, अभी कुछ बिगड़ा नहीं है। दस आठ नौ दस का टारगेट है अभी भी स्टिल। तो यहाँ पे अभी वेट करते हैं, एक दो मिनट और वेट करते हैं क्योंकि टाइम बहुत है, दो चालीस हो रहे हैं अभी, टाइम हमारे पास है। बस यही रीज़न है इस वेट करने का, नहीं तो मार्केट प्राइस में भी कहीं ना कहीं एग्जिट कर देते, बट वो बहुत कम हो जाता। दस रुपये ग्यारह रुपये आ चुका है यहाँ पे, थाउजेंड क्वान्टिटी एग्जिट कर देते हैं। थाउजेंड एग्जिट हो गई है हमारी, और थाउजेंड एग्जिट यहाँ पे दस पच्चीस दस रुपये, हमने कर दिया अपना एग्जिट और टोटल ग्यारह हज़ार दो सौ का प्रॉफिट हो चुका है उन्नीस पाँच सौ पचास पुट में। यानी कि देखो आप तीन तीन रुपये अट्ठासी पैसे पे लिया था और दस के आसपास हमने एग्जिट किया है जो हमने बोला था। अब वो ट्रेड देखो नीचे आ चुका है, सात चालीस, सात पैंतीस पे आ चुका है। तो एग्जिट करना भी इंपॉर्टेंट है उतना ही जितना एंट्री है। तो यहाँ पे हमारा आज का काम डन हो गया है वैसे। बाकी अभी और ट्रेड देखते हैं कि मिलते हैं या नहीं मिलते, क्योंकि अभी दो चालीस हुआ है। तो अभी दस, पाँच, दस मिनट और देखते हैं कि कोई एक आध ट्रेड समझ आएगा तो लेंगे हम। बाकी फोर्स ट्रेड में जंप नहीं करेंगे, चाहे कितना भी बढ़िया ट्रेड ना मिल रहा हो, तब भी हम मतलब फोर्स ट्रेड नहीं लेंगे। अब देखो यहाँ पे लोगों के क्या साइकोलॉजी होती है, मतलब लोग जो ट्रेडर होते हैं, जो न्यूबीज़ होते हैं या इवन जो एक्सपीरियंस ट्रेडर भी होते हैं, अगर आपने चार रुपये पे आपका एवरेज है उन्नीस पाँच सौ पचास, मैंने चार रुपये पे पुट मेरा एवरेज था, अब वो चार से नौ दस चला गया, मैंने बेच दिया, अब वापस से वो चार पाँच आ जाएगा ना, तो ज़्यादातर लोग उसमें एंट्री कर लेंगे। क्यों? क्योंकि उनको पता है मैंने चार पे खरीदा, दस पे बेचा, फिर चार पे आया तो मैं चल यार मेरे फिर रेट पे आ गया, मैं इस उसी रेट पे ले लेता हूँ, तो लोग ले लेते हैं। बट मैं इस गेम में ऐसा नहीं करता, मैं कभी भी ऐसा नहीं करता। मैं ये नहीं देखता कि प्राइस क्या है, मैं देखता हूँ कि प्राइस कहाँ जा सकता है, उस टाइम कितना है, उसकी वैल्यू कितनी है, उस हिसाब से लेता हूँ कि कॉस्टली है या नहीं है। तो वो चीज़ें देखनी पड़ती हैं। अब चार रुपये पे आ गया, देखो मेरे चार रुपये पहले मैंने ले रखा था दो हज़ार क्वान्टिटी, ये देखो तीन सत्तर पे आ गया है, बट मैं दोबारा ऐड नहीं करूँगा इसको, मुझे पता है, क्योंकि मेरा जो यहाँ का टारगेट था हाइक का वो आ चुका है और वहाँ से मैंने बुक कर लिया है। अब यहाँ से ये चाहे ज़ीरो हो जाए चाहे दस पे चला जाए, इस वाले ट्रेड में मुझे अभी परवाह नहीं है जब तक कि मुझे खुद नहीं लगेगा कि एंट्री करनी चाहिए। तो अब चार रुपये पे चल रहा है, देखो मेरे रेट पे वापस चल रहा है। तो कई लोग यही गलती करते हैं, बॉस ये गलती मत करो, ये गलती करोगे तो प्रॉफिट कभी भी बना नहीं पाओगे, क्योंकि आज आएगा फिर कल चला जाएगा तो फ़ायदा नहीं है उसका। या आज ही आपने प्रॉफिट दस हज़ार का बनाया और दोबारा से लोगे वो ज़ीरो हो गया, अगर आपको लग रहा है नहीं लेना चाहिए फिर भी उसमें घुस जाओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो वो चीज़ है। अब यहाँ से ये कहीं भी जाए परवाह नहीं है, क्योंकि ये ट्रेड में दोबारा एंट्री नहीं करनी, क्योंकि वो मेरा प्लान नहीं है, समझ रहे हो। वो मैंने प्लान नहीं किया कि मैंने एग्जिट करने के बाद दोबारा एंट्री करनी है जब तक कि मैं प्रॉपर देख ना लूँ। मेरा प्लान ये था कि एंट्री करने के बाद एग्जिट करूँगा, फिर उसके बाद बाद में जो ट्रेड थोड़ा बहुत मिलेगा वो ट्रेड देखूंगा, फोर्स ट्रेड नहीं लूँगा। तो वो अपने थोड़े उसूलों पे चलो, उसूलों को फॉलो करो, रूल्स को, वो ज़रूरी है, वरना ऐसे तो फिर ये ट्रेड नहीं हुआ, ये तो गैम्बलिंग हो गई आपकी कि चलो यार चार पे बेचा दस पे ले लिया, दस चार पे लिया दस पे बेचा, फिर चार पे आ गया यार हमारे रेट पे आ गया, चलो फिर ले लेते हैं, फिर से उठा लिया। ऐसे नहीं होता गाइस। तो ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। अगर प्रॉफिट बनाना है तो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, नहीं तो फिर प्रॉफिट तो बनेगा लेकिन फिर लॉस हो जाएगा तो वो चला भी जाएगा, फिर आपको बिल्कुल अच्छा महसूस नहीं होगा। तो इसीलिए कंट्रोल करो अपनी इमोशंस पे, प्राइस मत देखो, देखो कि वो प्राइस मतलब उस टाइम वो कितना महंगा है कितना सस्ता है, वो चीज़ें देखो, वो ज़रूरी है। तो यहाँ पे चार पैंतीस पे चल रहा है, बट अभी हमारा लेने का कोई प्लान नहीं है।
अभी देखते हैं कि थोड़ी देर और देखते हैं कि किस साइड मार्केट करवट ले रही है, और जो जैसे चार्ट्स वगैरह कुछ बताएंगे उस हिसाब से हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यहाँ पे अभी चार रुपये पे चल रहा है हमारा, हमारा हो गया चौदह हज़ार का प्रॉफिट। ऑप्शन ये fin nifty है, ये हमारा बिल्कुल ज़ीरो होने की कगार पे है। ये अभी दस पैसे पे ऑटो सेल हो जाएगा, ऑटो एग्जिट हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी देखते हैं कि यहाँ पे देखो नौ पिचहत्तर नौ बीस पे हमारा सेल हुआ है, हज़ार हज़ार क्वांटिटी, और तीन पचपन और चार बीस पे हमने बाई किया था। ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो ढाई सौ परसेंट का रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे अभी देखते हैं हम्म, कितना होता है, क्या आता है और ट्रेड वो देखते हैं। अब अभी बने हुए हैं वीडियो में ट्रेड, आप भी बने रहो। यहाँ पे ट्रेड मिल सकता है एक आध ट्रेड, तो वो क्विक ट्रेड हम लेंगे। उस पर हम आ, दूसरी चीज़ पूरा कभी इन्वेस्ट नहीं करेंगे। प्रॉफिट जितना आता है कभी भी, सही बता रहा हूँ, प्रॉफिट बनाना ज़रूरी नहीं है, पैसे बचाने ज़्यादा ज़रूरी होता है। पैसे बचाओगे तो बन अपने आप जाएंगे। तो यहाँ पे फोकस मेरा यही है कि जो मेरा प्रॉफिट आया है उसमें से मैं उसका हाफ या हाफ से कम ही इन्वेस्ट करूँ। मेरा ये अब गोल है। ये नहीं कि ग्यारह हज़ार आया है तो अब अगली में मैं बीस हज़ार लगा दूंगा, नहीं बॉस नहीं। मैं लॉस के टाइम भी ऐसा नहीं करता, मैं प्रॉफिट के टाइम भी ऐसा नहीं करता, मैं कभी नहीं करता। क्योंकि जैसे जैसे आप ओवर ट्रेडिंग ट्रेड्स लेते रहते हो ना, आपका आपकी माइंड की फ्रेशनेस कम होती रहती है। जब आपका पहला ट्रेड होगा ना, वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ होता है और माइंड एकदम फ्रेश होता है। उसके बाद धीरे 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 फ्रेशनेस कम होती रहती है। ये फैक्ट है, ये फैक्ट है। आप जितने ट्रेड लोगे ना, आप पागल से हो जाओगे। जितने एक्स्ट्रा दूसरा लो फिर तीसरा लो, मतलब जैसे जैसे ट्रेड बढ़ेंगे ना, आपका दिमाग जो है काम करना बंद कर देगा, क्योंकि आ, इतने ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग हो जाएगी कि वो फिर संभाले नहीं संभलेगी। तो वो चीज़ें मत करो, मत करो, बिल्कुल मत करो। पैसा बनाना ज़रूरी है, बार बार ट्रेड लेना ज़रूरी नहीं है, ट्रेड में बने रहना ज़रूरी नहीं है कि हर बार ट्रेड आपका ऑन ही रहना चाहिए, ओपन रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। एक्टिव ट्रेड ज़रूरी नहीं है। एंड ऑफ द टाइम पैसा ज़रूरी है कि आपने पैसा कितना बनाया, चाहे वो पाँच मिनट में बनाया हो चाहे एक मिनट में बनाया हो, पैसा इंपॉर्टेंट है कि आपने प्रॉफिट कितना किया, क्योंकि हम इस फील्ड में प्रॉफिट कमाने के लिए बैठे हैं, राइट। तो अभी <clears throat> उन्नीस पाँच सौ पचास का पुट देखो, पाँच सत्तर पाँच नब्बे चल रहा है, तीन रुपये पे भी आया था, साढ़े तीन पे भी आया था, हमने लिया नहीं लिया, बिल्कुल नहीं लिया। ये दस पे चला जाए तब भी कोई परवाह नहीं है, बीस पे चला जाए तब भी कोई परवाह नहीं है, क्योंकि आप कोई भी कोई भी कोई भी पर्सन हो, चाहे बड़े से बड़ा कितना भी कहीं भी बैठा हो, एग्जैक्ट एंट्री एग्जैक्ट एंट्री बिल्कुल परफेक्ट एंट्री कोई भी कैप्चर नहीं कर सकता, और एग्जिट भी परफेक्ट कैप्चर नहीं कर सकता। कभी कर लेगा once in a while, once in a blue moon हो जाता है, बट डेली नहीं कर सकता। तो आप भी उस फितूर में मत रहो कि आपको परफेक्ट बनना है, परफेक्ट कोई नहीं बन पाएगा। आप बस ये करो कि आपको थोड़ी बहुत डायरेक्शन का आइडिया हो और आपको टाइमिंग का आइडिया हो कि प्रीमियम्स आपको कॉस्टली तो नहीं मिल रहे, तो वो चीज़ें देख के चलो, वो सब देख के चलो।
तो उस बेसिस पे ट्रेड लो। और अभी तीन दो बज के छियालीस मिनट हो चुके हैं। अब हम वेट कर रहे हैं कि एक आध ट्रेड हमें मिलेगा तो हम उस ट्रेड में जंप करेंगे और अपना जितना प्रॉफिट है उसका मतलब पूरा प्रॉफिट नहीं, हाफ वैल्यू के आसपास का इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये हम पहले ही प्लान कर लेते हैं यार कि कैसा करना है ना, ये मैं पहले ही प्लान कर लेता हूँ कि मुझे किस हिसाब से करना है, क्योंकि प्लान करने के बाद ही एग्जीक्यूट करो, अंधाधुन एग्जीक्यूट मत करो कि चलो जो आया ले लिया उठा के, जो आया ले लिया उठा के, नहीं, बिल्कुल नहीं। आज प्रॉफिट में क्लोज़ होना है, क्योंकि प्रॉफिट में क्लोज़ होना भी अपने आप में एक अलग ही मोटिवेशन है, ये समझ लो। जिस दिन आप प्रॉफिट में क्लोज़ होते हो उस दिन एक अलग मोटिवेशन आता है, वो मोटिवेशन अच्छा लगता है। डेली प्रॉफिट में बंद होना ज़्यादा अच्छा लगता है, चाहे प्रॉफिट थोड़ा हो ज़्यादा हो चल जाएगा, लेकिन प्रॉफिट में बंद होना ज़्यादा बढ़िया है। यही आप ओवर ट्रेड करके लॉस में पाँच हज़ार का दस हज़ार का प्रॉफिट है, शाम तक आपने देखा ओवर ट्रेड ट्रेडिंग की और आपका वो दस हज़ार का जो प्रॉफिट था वो दस हज़ार के लॉस में कन्वर्ट हो गया, तो क्या फ़ायदा हुआ? इतनी सरखपाई भी की और कुछ बेनिफिट भी नहीं हुआ। तो इसीलिए यार कम से कम ट्रेड लो, दो तीन ट्रेड दिन के मैक्सिमम लो, मैक्सिमम बता रहा हूँ। अभी देखते हैं <clears throat> एक सत्तर पे चल रहा है। हम्म, देखो अब वो एक सत्तर पे तो उन्नीस छः सौ सी था, मैं उस पर भी थोड़ा फोकस कर रहा था, इनकेस मार्केट ऊपर आती है तो उस पर, इसलिए मैं देख रहा था, बट यहाँ पे इतना मार्केट ऊपर आने के नहीं चांसेस नहीं है, तो उन्नीस छः सौ को तो हम देख नहीं रहे हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मार्केट हमेशा जो है एक्सपेक्टेशन के अगेंस्ट ही काम करता है। लास्ट दो तीन हफ्तों से अच्छा fin nifty में मूव आ रहा था एंड एंड में, वो आज देखने को नहीं मिलेगा जहाँ तक मुझे लगता है। बाकी मिल जाए तो अलग बात है, मैंने अपना एक बताया है कि मुझे नहीं लगता कि मिलना चाहिए, बाकी मिल जाए तो अलग चीज़ है। वैसे अभी देखते हैं कि क्या होता है। चार रुपये दस पैसे पे चल रहा है उन्नीस पाँच सौ पचास पुट, और कॉल चल रहा है पंद्रह रुपये पे। कॉल में डीके हुआ है, कॉल नीचे आ गया है, पंद्रह रुपये पे चल रहा है, नेक टू नेक चल रहा है एस स्पॉट प्राइस के। हम्म, देखते हैं देखते हैं अभी दो बज के अड़तालीस मिनट हो गए हैं। यहाँ पे प्रॉफिट तो हमें ठीक ठाक हो गया है आज, चौदह हज़ार का प्रॉफिट हो गया है, बट यहाँ पे कोई मिलेगा ट्रेड तो हम उसी को देख रहे हैं, उसके लिए वेट करना पड़ेगा। कॉल साइड ट्रेड बना सकते हैं, बट कॉल वही है कि अगर इनकेस fin nifty नीचे आती है तो कॉल साइड ट्रेड बनाया जा सकता है, बट प्रीमियम्स हमें महंगे नहीं चाहिए यार बॉस, सीधी सी बात है, हम प्रीमियम महंगे लेना पसंद नहीं करते। सिंपल सा हमारा थॉट प्रोसेस है, हमें सस्ती चीज़ पसंद है, अगर वही चीज़ अगर सस्ती मिल रही हो थोड़ी और ठीक मिल रही हो हमारे रडार पे हो तो हम लेंगे। ये नहीं कि बिल्कुल सस्ती मिल रही है और चार्ट कुछ और बता रहे हैं फिर भी उसमें घुस जाओ, ना ना ना, बिल्कुल नहीं। अगर सस्ती मिल रही है और चार्ट भी इशारा कर रहे हैं तो फिर हम उसमें एंट्री करना पसंद करेंगे। बट महंगी में अगर चार्ट बिल्कुल चाहे कितना भी सही बता रहा हो, इस टाइम उन्नीस पाँच सौ पचास कॉल जो है सोलह रुपये पे चल रही है। इस टाइम चार्ट अगर बुलिश भी बताए तब भी मैं इसमें एंट्री अभी फ़िलहाल नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे लिए ये कॉस्टली है अभी फ़िलहाल, क्योंकि इतना मेरे को मूव नहीं देगी यहाँ पे कि ये डबल ट्रिपल हो जाए, क्योंकि मेरा डबल का रहता है मिनिमम, तो वो चीज़ है। तो अलग अलग है जो ट्रेड है उसके भी अलग अलग हिसाब किताब है। बाकी ये HERO ZERO trade हमने लिया था, अच्छा खासा हमारा बन गया है। तीन रुपये अठासी पैसे का एवरेज था और शायद साढ़े नौ पे हमने बेचा है उसको, तो बहुत अच्छी HERO ZERO trade रही है आज की। और यहाँ पे अभी देखो अभी भी हमारे रेट पे चल रहा है, हमने वहाँ नहीं सेल किया होता तो देखो यहाँ पे आ जाता, इतनी देर वेट करना पड़ता। अब यहाँ से कहीं भी जाए, बट यहाँ तक आने के बाद ना फिर बंदा वही है कि सोचता है कि चल यार अब एग्जिट कर दूँ, प्रॉफिट चला गया कोई दिक्कत नहीं है पर एग्जिट कर दूँ, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है यार। ग्यारह हज़ार कमाया हुआ चला जाए तो कोई फ़ायदा है? ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट हुआ है उन्नीस पाँच सौ पचास पुट में, और ये भी अगर हमने नहीं बेचा होता तो यहाँ आ गया वापस से रेट पे, तो फिर वही है कि मोटिवेशन तो आता नहीं, डीमोटिवेट बंदा अलग हो जाता है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी अपने जो जितनी कैपेसिटी है उस हिसाब से करो, हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये जितना आपकी कैपेसिटी है, पचास हज़ार है तो पचास हज़ार करो, बट वही है कि अपनी कैपेसिटी के हिसाब से करो जितना आप झेल सकते हो। <clears throat> अब मैं अभी स्टार्टिंग में जबकि मेरी कैपेसिटी सही है, बट मैं कम कम क्यों करता हूँ, क्योंकि मैं पहले थोड़ा अपना कॉन्फिडेंस और बिल्ड करना चाह रहा हूँ, और साथ में ये है कि प्रॉफिट जो मतलब लाइक लास्ट ईयर मैंने आपको बताया था जो लॉसेज हुए थे वो सारे मैंने कवर कर लिए हैं, तो मैं पैसा जो है मतलब जाने नहीं देना चाहता अपने हाथ से ना, तो ये चीज़ें मैं धीरे धीरे करके करना चाह रहा हूँ, फिर आगे आगे धीरे धीरे बढ़ाएंगे यार, जल्दबाजी नहीं है, मार्केट भी यही है, हम भी यही हैं, कोई टेंशन नहीं है, आराम आराम से करेंगे यार, जल्दबाजी किसे है। <clears throat> रातों रात अमीर बनने की सोचें सोचूंगा तो फिर वो भी चला जाएगा, बिल्कुल नहीं सोचता मैं, बिल्कुल नहीं, मुझे आज ही करना है सब, नहीं बॉस मेरे पास बहुत दस साल है पंद्रह साल है, मैं आराम से करूँगा बट करूँगा। तो यहाँ पे देखो यार ट्रेड तो अभी मिला नहीं और लग नहीं रहा अब कोई मूड भी कुछ है नहीं अभी कुछ खास ट्रेड अब मिलेगा ऐसा कुछ, वो फोर्स ट्रेड ना हो जाए, तो इस वजह से हम करते हैं यहाँ पे डन करते हैं आज का दिन। और काफ़ी देर भी हो गई है हमें मार्केट में, तो मज़ा नहीं आएगा अब अगर ट्रेड कोई ले भी लेंगे तो वो ज़्यादा फोर्स वोर्स ट्रेड हो जाएगा, तो वो वाली बात है। तो अभी कोई ट्रेड फ़िलहाल मिला नहीं है, अगर मिलेगा तो बताएंगे, बट चांसेस थोड़े कम ही हैं क्योंकि आज fin nifty ने यहीं घूमना है। <laughs> बाकी ज़्यादा कोई sharp up move down move नहीं लग रहा मुझे किसी भी एंगल से, ये मैं पहले से ही बोलता आ रहा हूँ। तो बाकी आप लोगों को किसको क्या प्रॉफिट हुआ आज कमेंट करना, और वीडियो पसंद आई हो, कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much guys.